Welcome to my YouTube channel knowledge study plus. तो गाइज आज हम देखने वाले हैं निर्देशांक गुणन यानी कि cordinate rotation क्या होता है। तो सदिश की संकल्पना निर्देशांक निकाय यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम से स्वतंत्र है। तो गाइज आप जैसे कि समझ सकते हैं डायग्राम के द्वारा, यानी कि सदिश की संकल्पना निर्देशांक निकाय यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम से स्वतंत्र है। यानी कि कोऑर्डिनेट जो हमारे ये कोऑर्डिनेट है, जैसे कि वाई डैश और एक्स डैश, ये कोऑर्डिनेट है हमारे, तो ये जो हमारे हैं सिस्टम से स्वतंत्र हैं। स्थिति सदिश यानी कि पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर को एक आदर्श लिया जाता है। तो गाइस स्थिति सदिश यानी कि पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर को एक आदर्श लिया जाता है, यानी कि ये जो होता है हमारा पोजीशन वेक्टर, इसे एक आदर्श लिया जाता है। स्थिति सदिश यानी कि पोजीशन वेक्टर एक ज्यामितीय ज्योमेट्री वस्तु है जो निर्देशांक निकाय यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम से स्वतंत्र है, यानी कि फ्रीडम है। तो गाइस हम आगे समझते हैं। अब माना दो निकाय सिस्टम में स्थिति सदिश यानी कि पोजीशन वेक्टर एस एवं एस डैश हैं। तो गाइस आप डायग्राम के द्वारा भी समझ सकते हैं कि माना दो माना दो सिस्टम में स्थिति पोजीशन वेक्टर एस एवं एस डैश हैं। निकाय system S dash comma S के सापेक्ष फाई एंगल से घूर्णन रोटेशन यानी कि घूम रहा है, घूम कर रहा है। तो गाइज आप डायग्राम के भी द्वारा देख सकते हैं कि कोई निक, कोई निकाय है सिस्टम एस डैश व एस के सापेक्ष फाई एंगल से घूर्णन यानी कि रोटेशन कर रहा है, यानी कि घूम रहा है। सरलता के लिए द्विमीय स्थिति यानी कि ट्वेल्व डायमेंशनल पोजीशन लेने पर माना एक्स बाई एस निकाय के मूल बिंदु यानी कि ओरिजिन के सापेक्ष, तो वही सरलता के लिए द्विमीय स्थिति यानी कि ट्वेल्व डायमेंशनल पोजीशन लेने लेने पर माना एक्स बाई एक्स सिस्टम के मूल बिंदु ओरिजिन के सापेक्ष लिए गए पॉइंट की निर्देशांक यानी कोऑर्डिनेट एवं एस डैश के मूल बिंदु ओरिजिन के सापेक्ष लिए गए पॉइंट के कोऑर्डिनेट वाई डैश और एक्स डैश हैं। पॉइंट के निर्देशांक कोऑर्डिनेट हैं एवं एस डैश सिस्टम के मूल बिंदु ओरिजिन के सापेक्ष लिए गए पॉइंट के coordinate x dash y dash हैं। दोनों निकाय यानी कि सिस्टम में पोजीशन स्थिति सदिश वेक्टर आर वेक्टर स्थिर है यानी कि रुका हुआ है। एस डैश में स्थित पी के निर्देशांक यानी कोऑर्डिनेट को एक्स के निर्देशांकों के पदों में निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है। जैसे कि हमारी गाइस दो क्वेश्चन आई हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं S dash S cos phi plus y sine phi number one, y dash is equal to minus x sine phi plus y cos phi is equal to two. तो गाइज आप डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं इसे। गाइज देख सकते हैं कि यदि ओपी डैश को इस सदिश वेक्टर ए वेक्टर माना गया है तो इक्वेशन फर्स्ट में एक्स तथा वाई निर्देशांक को यानी कोऑर्डिनेट को सदिश वेक्टर ए वेक्टर के घटकों द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। तो गाइज इसको आप डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं। यदि यदि ओ पी डैश को एक सदिश वेक्टर यानी कि ए माना गया है तो इक्वेशन फर्स्ट में तो गाइस इक्वेशन फर्स्ट में एक्स तथा वाई निर्देशांक यानी कि कोऑर्डिनेट को सदिश वेक्टर ए वेक्टर के घटकों द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। यदि ओ वेक्टर पी को ए वेक्टर माना जाए तो इक्वेशन फर्स्ट में एक्स तथा वाई निर्देशांक यानी कोऑर्डिनेट को सदिश वेक्टर ए वेक्टर के क्रमांक एक्स तथा वाई दिशा यानी कि डायरेक्शन में घटकों द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। तो एस डैश निकाय यानी कि सिस्टम में रूपांतरित घटक comma A dash x A y dash निम्न प्रकार प्रदर्शित किए जा सकते हैं। तो गाइज आप समझ सकते हैं कि ए डैश हमें दो क्वेश्चन पे प्राप्त हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं A dash x is equal to A x cos phi plus A y sine phi और A dash y is equal to minus A sine x phi plus A y cos phi.
यदि ए एक्स एवं ए वाई दो निकायों में इक्वेशन दो के अनुसार रूपांतरित घटकों घटक हैं तो वे ए डैश के घटक प्रदान करते हैं। तो गाइज आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये पसंद आई तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं तब तक के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।